Hello friends, Virat here and welcome to my YouTube channel Virat Study Points. आज है छब्बीस अगस्त और आज की वीडियो में हम छब्बीस अगस्त से current affairs के जितने भी Questions बन सकते हैं उन सब के विषय में चर्चा करेंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आप इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखिए तथा साथ ही साथ नोट डाउन भी करते चलिए, जिससे एग्जाम टाइम में आपका काफ़ी समय बर्बाद ना हो। तथा लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका जवाब आप सबको कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना देरी के पहले क्वेश्चन के साथ। हाल ही में पश्चिमी आंचलिक परिषद की चौबीसवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पणजी। जी हाँ भाइयों, अभी हाल ही में पणजी में पश्चिमी आंचलिक परिषद की चौबीसवीं बैठक का आयोजन किया गया। इसकी अध्यक्षता किसने की, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इसकी अध्यक्षता वर्तमान समय के होम मिनिस्टर आदरणीय अमित शाह जी ने किया है इसकी अध्यक्षता। तथा आप सबके यहाँ गोवा के विषय में बात कर रहे हैं तो आप सबको गोवा के विषय में बताते हैं। यह है मैप में गोवा और इसकी कैपिटल क्या है, तो इसकी कैपिटल है पणजी। तथा यहाँ के वर्तमान चीफ मिनिस्टर कौन है, तो यहाँ के वर्तमान चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत जी। तथा यहाँ के वर्तमान गवर्नर हैं मृदुला सिन्हा जी, यहाँ के वर्तमान गवर्नर हैं। तथा आप सबको बता दें यहाँ से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है कि उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को गोवा को पुर्तगाल से मुक्ति मिली थी, इसलिए उन्नीस दिसंबर को ही गोवा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है। तथा गोवा स्थापना दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा गोवा स्थापना दिवस तीस मई को मनाया जाता है। इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। उन्नीस दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है तथा तीस मई को गोवा स्थापना दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। तथा इसके बारे में कुछ और बताते हैं आप सबको। यहाँ की पॉपुलेशन कितनी है, तो यहाँ की पॉपुलेशन है चौदह लाख सत्तावन हज़ार सात सौ तेईस, जो कि छब्बीसवें नंबर की पॉपुलेशन वाइज भारत की सबसे बड़ी राज्य है। तथा यहाँ की लिटरेसी रेट कितनी है, तो यहाँ की लिटरेसी रेट है सतासी दशमलव चार, जो कि चौथे नंबर की पूरे भारत की लिटरेसी रेट वाइज चौथे नंबर की सबसे बड़ी राज्य है। तथा यहाँ की बेस्ट लैंग्वेज है कोंकणी, यहाँ की बेस्ट लैंग्वेज है। तथा इसी के साथ आप सबको बता दें यहाँ का एरिया कितना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा सैंतीस सौ दो किलोमीटर स्क्वायर, जो कि भारत का उनतीसवें नंबर का सबसे बड़ा राज्य है। आपको बता दें ये सबसे लगभग लगभग सबसे छोटा राज्य है। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले आप सबको बता दें यदि वीडियो यूजफुल तथा हेल्पफुल लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा साथ ही साथ बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारे आने वाले अपकमिंग वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँचे। तथा आप सबको बता दें कि मैं विराट डेली मॉर्निंग में फाइव थर्टी पर आप सबके लिए Current जीके की रेगुलर क्लास के साथ उपस्थित होता हूं, जिसमें मैं पचास से साठ ऐसे Current तथा स्टैटिक जीके के फैक्ट्स क्लियर करता हूं, जो कि अपकमिंग एग्जाम्स के पर्पज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए तथा साथ ही साथ बेल आइकन को भी अवश्य प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारा एक भी अपडेट आपसे छूटे ना। तथा यदि वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक तथा एक शेयर अवश्य किया कीजिए, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आगे निरंतर इसी तरह वर्क करने के लिए। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया? आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा रूस। जी हाँ भाई, और रूस ने अभी हाल ही में विश्व का यानी अर्थात दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया है। आप सबको बता दें कि यही है दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर। तो इसकी इस पोर्ट की वजन कितनी है? तो इस पोर्ट की वजन है इक्कीस हजार टन इस पोर्ट की वजन है तथा इसमें दो रिएक्टर हैं जिनकी क्षमता है पैंतीस मेगावाट। जी हाँ भाई, वो पैंतीस मेगावाट इस दो रिएक्टर्स की क्षमता है तथा यह यात्रा करने के लिए आर्कटिक बंदरगाह से रवाना हुआ है। तो बात यहाँ रूस की कर रहे हैं, तो रूस के विषय में आप सबको कुछ बताते हैं। तो रूस की कैपिटल क्या है? तो रूस की कैपिटल है मास्को, जो कि मास्कोवा नदी के तट पर बसा है तथा यहाँ की करेंसी है रूबल तथा यहाँ के प्रेजेंट टाइम के प्राइम मिनिस्टर हैं व्लादिमीर दमित्री मेद मेदवेदेव। जी हाँ, सॉरी दमित्री मेदवेदेव जी यहाँ के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर हैं। तथा आप सबको बता दें यहाँ की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ की संसद का नाम है ड्यूमा। आप सबको एक बात और बताते हैं, ये क्षेत्रफल वाइज विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस तथा कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला भी यह पहला देश है, विश्व का पहला देश रूस जिसने कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया था। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस किसने जीती है? आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पीवी सिंधु। जी हाँ भाइयों, पीवी सिंधु जी ने अभी हाल ही में वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस को अपने नाम कर लिया। आप सबको बता दें कि यही है पीवी सिंधु जी और इन्होंने ही अभी हाल ही में वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस को अपने नाम कर दिया है। आप सबको बता दें ये जापान की नोजोमी ओकुहारा जी को हराकर ये विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस को अपने नाम किया। आप सबको बता दें इन्होंने इक्कीस सात इक्कीस सात से यह मैच जीत लिया। आप सबको बता दें ये कहाँ हुआ था, इसका कोई जवाब आप सबको बताना है। तो इसका जवाब सही जवाब हो जाएगा बिसेल, स्विट्जरलैंड में इस बार विश्व वर्ल्ड चैंपियन बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस का आयोजन हुआ था। तथा आप सबको एक बार और बताते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह ऐसा करने वाली भारत की पहली महिला बन गई है। जी हाँ भाइयों, एक बार फिर से सुन लीजिए, ऐसा करने वाली वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली यह भारत की पहली महिला बनी है और अब तक यह पांच वर्ल्ड चैंपियनशिप में मेडल जीतने में कामयाब हो चुकी हैं। तथा आप सबको यहाँ से एक और क्वेश्चन बताते हैं जिसका जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अभी बीता हुआ वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप कहाँ आयोजन किया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा नानजिंग, जो कि चाइना में है। तथा आने वाला जो वर्ल्ड चैंपियनशिप है वो कहाँ आयोजित होगा दो हज़ार इक्कीस में? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हुएलवा, जो कि स्पेन में स्थित है। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में टाइम मैगजीन में सौ महानतम स्थानों में भारत का कितने शामिल किया गया, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दो। जी हाँ भाइयों, सौ महानतम स्थानों में से जो कि टाइम मैगजीन में निकाला गया है उसमें भारत के दो महानतम स्थान शामिल किए गए हैं। आप सबको बता दें कि ये दो महानतम स्थान हैं the statue of unity तथा सोहो हाउस। जी हाँ भाई, सोहो हाउस तथा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, जिसे इन दो स्थानों को टाइम मैगजीन्स के सौ महानतम सिटी में शामिल किया गया। आप सबको बता दें कि ये the statue of unity विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो कि भारत के प्रथम गृह मंत्री तथा प्रथम उप प्रधानमंत्री थे, इनके स्वरूप इनके उसमें बनाया गया। आप सबको बता दें कि यह एक सौ बयासी मीटर ऊंची है तथा सोहो हाउस को क्यों शामिल किया गया है? यह ग्यारह मंजिल इमारत है भारत की, जिसमें चौंतीस सीटर सिनेमाघर तथा आप सबको बता दें कि इसमें खुली छत वाली बियर बियर बार एक बना है तथा इसमें एक ब्रिज भी बनाया गया है। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर बैन लगाया, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बिहार। जी हाँ भाइयों, अभी बिहार में एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर बैन लगा दिया गया है। ये एकल उपयोग वाले प्लास्टिक क्या होते हैं भाइयों? तो आप सबको बता दें, ऐसे प्लास्टिक जो कि पानी की बोतल्स वगैरह आती हैं तथा डिस्पोजल्स वगैरह पीकर पानी पीकर फेंक देते हैं, ऐसे प्लास्टिक को सिंगल यूज्ड प्लास्टिक कहते हैं, अर्थात एकल उपयोग वाले प्लास्टिक कहते हैं। इन सब पर बिहार सरकार ने अभी हाल ही में बैन लगा दिया है, रोक लगा दिया है। तथा इसी के साथ बिहार सरकार ने यह भी कहा है कि मिल्क पैकेट जो आता था भाइयों, उसको जो भी व्यक्ति खरीदेगा वो वह पैकेट वापस ले जाकर शॉपकीपर को दे देगा। शॉपकीपर उस पैकेट्स को जमा करेगा, मतलब इधर उधर नहीं फेंकना है। अब इतना तक बैन लग चुका है, कलेक्ट करके वो शॉपकीपर उसे रखेगा। तो आप सबको यहाँ बिहार के विषय में बताए थे, बिहार ने इसे लागू किया, तो बिहार के विषय में कुछ बात करते हैं। तो ये है मैप में बिहार। तो बिहार की कैपिटल क्या है? तो बिहार की कैपिटल है पटना तथा यहाँ के वर्तमान चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार जी तथा यहाँ के वर्तमान गवर्नर नए बने हैं वो हैं फागू चौहान जी। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ किया गया, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा गाजियाबाद। जी हाँ भाइयों, अभी हाल ही में गाजियाबाद में राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया। आप सबको बता दें कि कि यह F S S A I की एक प्रयोगशाला है और इसका उद्घाटन हमारे प्रेजेंट टाइम के स्वास्थ्य मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन ने किया है। आप सबको एफ एस एस I के बारे में बताते हैं तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म याद रखिए आप। तो F S S A I का फुल फॉर्म होता है Food Safety and Standard Authority of India. एक बार फिर से याद रखिए, Food Safety and Standard Authority of India. तो चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े चलते हैं। हाल ही में स्मार्ट पुलिसिंग पुरस्कार किसने प्रदान किया, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा फिसी। जी हाँ भाइयों, F I C C I, जिसने अभी हाल ही में स्मार्ट पुलिसिंग पुरस्कार प्रदान किया। आप सबको बता दें कि यहाँ आप सबके माइंड में फिसी क्लिक कर रहा होगा कि F I C C I का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आप सबको बता दें इसका फुल फॉर्म होता है the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. एक बार फिर से याद रखिए, the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry इसका फुल फॉर्म होता है। तथा आप सबको बता दें स्मार्ट पुलिसिंग के तहत दो पुरस्कार हरियाणा पुलिस को दिया गया है। आप सबको बता दें कि फिसी का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में तथा इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में। तथा इसके प्रेजेंट टाइम के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं राशि शाह जी, इसके प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट हैं। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में नासा ने किस ग्रह को की एक चट्टान का नाम रॉक ऑन मार्स रखा है, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मंगल ग्रह के एक चट्टान का नाम नासा ने अभी हाल ही में रॉक ऑन मार्स रख दिया है। तो एक्चुअल में हुआ क्या था आप सबको बता दें, तो हुआ यह था कि मंगल ग्रह का एक पत्थर एक बार नासा के इनसाइडर लैंडर से टकरा कर रोल कर गया था, इसलिए नासा ने मंगल ग्रह की एक चट्टान का नाम रॉक ऑन मार्स रख दिया है। आप सबको यहाँ नासा के विषय में बता रहे हैं तो नासा के विषय में चर्चा करते हैं। सर्वप्रथम नासा का फुल फॉर्म क्या होता है, तो नासा का फुल फॉर्म होता है National Aeronautic and Space Administration. जी हाँ भाई, एक बार फिर से याद रखिए, National Aeronautics and Space Administration इसका फुल फॉर्म होता है। तथा इसकी स्थापना कब हुई थी, तो नाइनटीन फिफ्टी एट में नासा की स्थापना की गई थी। तथा इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डी सी में। तथा इसके प्रेजेंट टाइम के जो एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो है जिम ब्रिडनिस्टी जी, इसके वर्तमान समय के एडमिनिस्ट्रेटर हैं। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रुपे कार्ड कहाँ लॉन्च किया, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा यू ए ई। जी हाँ भाइयों, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी तीन दिवसीय यात्रा के लिए गए थे यू ए ई, तो वहीं पर इन्होंने यू ए ई में ही नरेंद्र मोदी जी ने रुपे कार्ड लॉन्च किया। आप सबको बता दें ये सिंगापुर और भूटान के बाद तीसरी ऐसा देश है जहां रुपे कार्ड लॉन्च किया गया। अभी इसके कुछ ही दिन पहले जब प्रधानमंत्री भूटान जी गए थे वहां भी इन्होंने रुपे कार्ड लॉन्च किया था भूटान में। तथा आप सबको यहाँ यू ए ई के विषय में बात कर रहे हैं तो यू ए ई के विषय में कुछ बताते हैं। ये है मैप में यू ए ई, भाइयों देख सकते हैं आप सब पीले रंग में यू ए ई का मैप है। तो यहाँ की कैपिटल क्या है? तो अबू धाबी यहाँ की कैपिटल है तथा यहाँ की करेंसी है यू ए ई दिरहम। तथा यहाँ के प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट हैं खलीफा बिन जायद अल नेहान जी यहाँ के प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट है। तथा यहाँ के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो हैं मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम जी यहाँ के प्रेजेंट टाइम के प्राइम मिनिस्टर हैं। आप सबको बता दें प्रधानमंत्री मोदी जी ने वहाँ रुपे कार्ड लॉन्च करके वहाँ के व्यक्तियों से अनुमोदन किया कि वो कश्मीर तथा लद्दाख जैसे क्षेत्र में आकर निवेश करें काफ़ी ज़्यादा, जिससे कश्मीर तथा लद्दाख का विशेष तौर पर वहाँ का विकास हो सके। तथा आप सबको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने यहीं खलीफा बिन जायद पुरस्कार से भी सम्मानित किया, जो कि यू ए ई का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार होता है। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में प्रथम विश्व युवा सम्मेलन की शुरुआत किसने की, आप सबको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रेजेंट टाइम के जो प्रेसिडेंट है इंडिया के रामनाथ कोविंद जी, इन्होंने ही हाल ही में प्रथम विश्व युवा सम्मेलन की शुरुआत की है। तो आप सबको बता दें इसकी शुरुआत कहाँ हुई है। नई दिल्ली के विज्ञान भवन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी द्वारा प्रथम विश्व युवा सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है। तथा आप सबको बता दें इसकी थीम क्या थी, तो इसकी थीम थी Vasudhaiva Kutumbakam Gandhi for the contemporary world celebrating the one fiftieth anniversary. जी हाँ भाइयों, एक बार फिर से याद रखिए, Vasudhaiva Kutumbakam Gandhi for the contemporary world celebrating the one fiftieth century anniversary. भाइयों आप सबको बता दें राष्ट्रपिता गांधी जी के एक सौ पचासवीं जयंती के उपलक्ष्य में विश्व युवा सम्मेलन का शुरुआत की गई है। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में बुक माई फॉरेक्स ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा यस बैंक। जी हाँ भाई, अभी हाल ही में बुक माई फॉरेक्स ने यस बैंक के साथ समझौता किया है। ये बुक माई फॉरेक्स क्या है तो आप सबको बता दें ये एक फॉरेन कंट्री की एक मार्केट प्लेस है जिसने अभी हाल ही में यस बैंक के साथ समझौता किया है। तो यस बैंक के विषय में आप सबको कुछ बताते हैं। यस बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो यस बैंक की स्थापना हुई थी दो हज़ार चार में तथा इसका हेडक्वार्टर प्रेजेंट टाइम पे मुंबई में है। तथा इसके प्रेजेंट टाइम के M D and C E O कौन है? तो इसके प्रेजेंट टाइम के M D and C E O हैं रघुनीत गिल जी। जी हाँ भाई, रघुनीत गिल जी इसके प्रेजेंट टाइम के M D and C E O हैं। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जिसका जवाब आप सबको कमेंट बॉक्स में देना था। काफ़ी बच्चों ने काफ़ी खूबसूरत जवाब दिया है।
किस टीम ने हाल ही में हॉकी ओलंपिक टेस्ट टूर्नामेंट जीता है? इसका जवाब आप सबको बताना था। तो इसका कब सही जवाब है भारत। जी हाँ भाइयों, अपने देश भारत ने अभी हाल ही में हॉकी ओलंपिक टेस्ट टूर्नामेंट जीत लिया है। आप सबको बता दें कि इस बार महिला और पुरुष दोनों ने यह प्रतियोगिता जीती है। महिला जो जीती है वो जापान को हराकर टेस्ट प्रतियोगिता जीतने में कामयाब हुई हैं तथा जो पुरुष जीते हैं वो न्यूजीलैंड को हराकर टेस्ट प्रतियोगिता जीतने में कामयाब हुए हैं। जब भी बात मैं जापान की करता हूँ भाइयों, तो जापान के जापान के संसद के बारे में ज़रूर आप सबको बताता हूँ। तो जापान के संसद का क्या नाम था? तो डाइट इसके संसद का नाम है, जो कि लगभग लगभग हर क्वेश्चन में पूछ ही लेता है। तथा आप सबको बता दें यह कहाँ हुआ था, तो जापान के टोक्यो में इसका आयोजन किया गया था। तो बात जापान की कर रहे हैं तो जापान के विषय में कुछ देख रहे हैं। यह है मैप में जापान, आप सब देख सकते हैं जापान को मैप में। तो इसके कैपिटल है टोक्यो तथा इसके करेंसी है येन तथा इसके प्रेजेंट टाइम के प्राइम मिनिस्टर हैं शिंजो अबे जी, यहाँ के प्रेजेंट टाइम के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो इस क्वेश्चन से आप सबको इतनी जानकारी मिलती है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जिसका जवाब आप सबको कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए शुरू हो जाइए। हाल ही में किस देश ने नई मिसाइल रक्षा प्रणाली बाबर थ्री सेवन थ्री का अनावरण किया है? आप सबको इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए जल्दी शुरू हो जाइए। तथा चलते चलते आप सबको बता दें, यदि वीडियो यूजफुल हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा साथ ही साथ बेल आइकन को भी अवश्य प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारी आने वाली अपकमिंग वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तथा प्लीज़ वीडियो को एक लाइक तथा एक शेयर अवश्य किया कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है आगे निरंतर इसी तरह कार्यरत रहने के लिए। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं। See have a good day, bye bye.